नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। मैं हूं आपके दोस्त मानवी शर्मा। अब हम बात करेंगे दूसरी देवी की। अडिगता का संदेश देती maa brahmacharini. सर्वव्यापी ब्रह्मांडीय चेतना का स्वरूप maa brahmacharini के रूप में भक्तों को आशीष देता है। ब्रह्म का अर्थ वह परम चेतना है जिसका ना हो तो कोई आदि है और ना ही कोई अंत, जिसके पार कुछ भी नहीं। navratri के दूसरे दिन भक्त ध्यानमग्न होकर परमपता की दिव्य अनुभूति maa brahmacharini की पूजा करते हैं। माँ के इस स्वरूप की आराधना करने वालों को शक्तियाँ असीमित आनंदता होती हैं। फलस्वरूप उनके समस्त दुख दूर होते हैं और वह सुखों को प्राप्त करता है। सत नित्य आनंदमय ब्रह्म की प्राप्ति कराना brahmacharini का स्वभाव है। चंद्रमा के समान निर्मल कांतिमय और भव्य रूप वाली दो भुजाओं वाली brahmacharini कर्मचारी शक्ति का स्थान योगियों ने स्वाधिष्ठान चक्र में बताया है। इनके एक हाथ में कमंडल तथा दूसरे में चंदन और माला रहती है। अपने भक्तों का maa brahmacharini प्रत्येक काम करने की सफलता देती है। वह सन्मार्ग में कभी नहीं हटते और जीवन में कठिन संघर्ष से भी अपने कर्तव्य को, अपने पालन को कर लेते हैं। इनका वाहन शिखर अर्थात पर्वत की चोटी को बताया गया है। मानवता की है देवी दुर्गा का ये रूप साधकों को अमोघ फल प्रदान करता है। साधक को यश, सिद्धि और सर्वत्र विजय की प्राप्ति देती है। नवदुर्गाओं में द्वितीय देवी brahmacharini का स्वरूप पूर्ण ज्योतिर्मय है। वह गहन तप में लीन है। देवी का मुख दिव्य तेज से भरा है और भंगिमा शांत है। मुखमंडल पर विकट तपस्या के कारण अद्भुत तेज और अद्वितीय कांति का अनूठा संगम है, जिसमें तीनों लोक प्रकाशमना हो रहे हैं। ऐसी मान्यता है कि जो भी भक्त maa brahmacharini का व्रत करता है उन्हें कभी भी अपने जीवन में नहीं भटकता, अपने मार्ग पर स्थिर रहता है और उसे जीवन में सफलता प्राप्त होती है। ये थी SM news की रिपोर्ट।